हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के दिन की बात करें तो आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आ चुके हैं, उन सभी वीडियो की लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो ज़रूर इनको भी कवर कर लेना। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक छोटे स्टॉक के बारे में। PENNY STOCK का देखिए कोई ऐसा फिक्स डेफिनेशन नहीं है, बट आप बोल सकते हैं छोटा अमाउंट 10 15 20 25 रुपए का जो स्टॉक रहता है उसको हम लोग PENNY STOCK यहाँ पे बोल सकते हैं। एंड PENNY STOCK मतलब अगर देखा गया तो ये लर्निंग के लिए सबसे बढ़िया रहते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग बात करने वाले ऐसे PENNY STOCK के बारे में, राइट, जिसका मालिक हम लोग कह सकते हैं RELIANCE है। यस, RELIANCE मतलब आप सभी लोगों को पता है वो तो MUKESH AMBANI की ही कंपनी है, सबसे ज़्यादा स्टेक MUKESH AMBANI के पास है, इसीलिए हम लोग RELIANCE INDUSTRY MUKESH AMBANI की ही कंपनी यहाँ पे बोल लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे कौन से PENNY STOCK की हम लोग बात कर रहे हैं, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है RELIANCE के पास तो बहुत सारे छोटे छोटे PENNY STOCKS है, तो उसमें से एक स्टॉक है दोस्तों ALOK INDUSTRY. Yes, ALOK INDUSTRY की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इसके आज Q4 के नंबर्स भी सामने आ चुके हैं, तो वो भी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे बताऊंगा। एंड ALOK INDUSTRY एक ऐसी कंपनी जो कि मेरे लिए तो मल्टी बैगर मतलब रिटर्न के हिसाब से मल्टी बैगर तो हो चुके हैं, 600, 700, 800% के रिटर्न्स मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं। ऐसा कैसे? हम लोगों ने इस स्टॉक को देखा था 1 रुपया, 2 रुपया, 3 रुपया, 4 रुपये के आसपास। मेरे पास वीडियो भी है, प्लेलिस्ट में आप लोग चाहो तो जाके देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अगर आप लर्निंग करना चाहते हो ये स्टॉक बहुत अच्छा है, एंड अगर पैसा लगा नहीं है तो रद्दी जितना लगाते हैं, रद्दी मतलब जो आप लोग स्क्रैप बेचते हो उसमें से कितना पैसा आता है उतना एक कैलकुलेटिवली रिस्क ले सकते हो। मैंने भी 1000, 4000 ऐसा कुछ तो लगाया था, वो भी बहुत ही अच्छा खासा लगभग मेरा 50,000 के ऊपर गया था। क्योंकि ये स्टॉक अगर मैं बात करूँ, अगर आप इसका चार्ट पैटर्न देखोगे एक साल के हिसाब से तो देखिए बहुत ही टॉप लेवल तक ये गया था, तो वहाँ पे मैंने थोड़ा आधा प्रॉफिट बुकिंग वहाँ पे कर लिया, राइट, सीखने के लिए लिया था, राइट, बीस पच्चीस हज़ार का। और बाकी रिमेनिंग बीस पच्चीस तीस हज़ार अभी भी मेरे पोर्टफोलियो में यहाँ पे, जिसमें मुझे छः सौ सात सौ परसेंट के रिटर्न है, क्योंकि एक चार रुपये पे मैंने यहाँ पे खरीदा था। अगर आपको पुराना वीडियो देखना है, मैंने लॉजिक आप लोगों को बताया था कि ऐसा क्यों होने वाला है कि कंपनी डीलिस्ट नहीं होने वाली है, तो ऊपर आई बटन पे आप लोगों को वो लॉजिक मिल जाएगा। आईबीसी कोड के अंदर हम लोग को इसका सारा खेल वहाँ पे देखने को मिला था, तो बहुत ही अच्छा खासा लर्निंग हम लोग को देखने को मिला, उसका रिजल्ट हमारे सामने। उसके बाद मैंने इसका एक भी शेयर नहीं खरीदा और ना ही कभी खरीदूंगा। सो सर बाकी रिमेनिंग स्टेक आपने क्यों यहाँ पे रखा है? जैसे मैंने कहा ना कि RELIANCE ने इसमें खरीदा है, कुछ ना कुछ अच्छे डेवलपमेंट की ज़रूर ये कोशिश करेंगे ही करेंगे, राइट। एंड अगर देखा गया तो 20-25 हज़ार है, राइट, इससे कोई तो लाइफस्टाइल थोड़ी ना चेंज हो जाएगी, रहने दीजिए। कल पता नहीं अगर कोई RELIANCE इसमें कोई बड़ा डेवलपमेंट अगर लेके चला आ जाता है तो शायद से अच्छे खासे रिटर्न्स भी बढ़ जाए, राइट। बट फिलहाल की स्थिति ऐसी कोई भी देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही। चलो इसके ऊपर हम लोग बाद में आ जाते हैं, पहले कंपनी के नंबर कैसे है वो देख लेते हैं।
तो चलिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं ALOK INDUSTRY के क्वार्टर फोर के नंबर्स के ऊपर। आप देख सकते हैं कंसोलिडेटेड नंबर है, बहुत ही छोटे अक्षर में लिखा हुआ है। सबसे पहले आप देख सकते हैं फिगर्स इन करोड़ में है, ठीक है। यहाँ पे ALOK INDUSTRY आप सभी लोगों को पता है, यहाँ पे एक दू-, दूसरे ही मैनेजमेंट यहाँ पे चलाते थे, बट फाइनली इन्होंने इतना कर्जा यहाँ पे ले लिया कि कंपनी चलाना मुश्किल हो गया। एंड फाइनली जैसे मैंने कहा कि RELIANCE ने इस कंपनी को यहाँ पे कौड़ी के दाम में यहाँ पे खरीदा। यस, बहुत ही ज़्यादा कर्जा था एंड समवेयर अराउंड 5,500 करोड़ में इन्होंने इस कंपनी को यहाँ पे खरीद लिया। चलो ठीक है, अभी हम लोग आ जाते हैं, सबसे पहले सीक्वेंस देख लेते हैं। ये मार्च है, ये दिसंबर है और ये पिछले साल का मार्च है। सीक्वेंस बिल्कुल ठीक है। देखिए मैं इस कंपनी से ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं रखता हूँ, बट अगर कंपनी ने प्रॉफिट भी दिखा दिया ना, छोटा मोटा भी, तो भी बहुत है, राइट। थोड़ा बहुत मुश्किल हो सकता है महंगाई के ज़माने में प्रॉफिट दिखाना। चलो चेक कर लेते हैं टोटल इनकम कितना है, तो 2000 करोड़, अच्छी इनकम है। लास्ट टाइम कितना था, 2140 करोड़। तो चलिए इनकम तो हम लोग को कम होते हुए देखने को मिल रहा है। इसमें कोई शॉकिंग बात नहीं है, ये कोई मल्टी बैगर कंपनी अभी तो, मतलब मल्टी बैगर मतलब क्या है, ऐसी कोई कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है कि यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करके ही चल रहे हैं कि कंपनी के इनकम बढ़ते ही जाएंगे बढ़ते ही जाएंगे। अगर आ-, आगे जाके अगर कंपनी अच्छा करती है तो फिर बात अलग है, बट फिलहाल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कंपनी नॉर्मल परफॉर्मेंस दिखा दे तो भी बहुत बड़ी बात है। फिलहाल आप देख सकते हैं जैसे मैंने कहा 2142 का इनकम कितना हो गया, 2031। तो क्वार्टरली हम लोग को इनकम डाउन नजर आ रहा है। ईयरली 1478 का कितना हो गया, 2031। चलो ईयरली अच्छा है। सो ये तो शुरुआत है इनकम, अभी आगे जाके खर्चे देख लेंगे। अगर खर्चों को कंट्रोल किया है तो कुछ बात बन सकती है। एक्सपेंस कितने, 2058, लास्ट टाइम कितना था, 2142। तो हम लोग कह सकते हैं एक्सपेंस इस वक्त हम लोग को कंट्रोल में देखने को मिल रहा है as compare to the earlier quarter, अच्छी बात है। और एक साल पहले तो 14 कितना था, 83 था। तो चलिए ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस खर्चे बढ़ रहे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा बहुत कंट्रोलिंग हम लोगों को मतलब कंट्रोल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, जो फाइनल फिगर रहेगा इनकम माइनस एक्सपेंडिचर आपको मिलेगा प्योर प्रॉफिट, कोई एडजस्टमेंट नहीं उसमें। तो प्योर प्रॉफिट कितना है कंपनी का जो चेक कर लेते। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट तो बोलना नहीं चाहिए, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि लॉस, क्योंकि कंपनी का जो इनकम है वो हम लोग को 2031 देखने को मिल रहा था और कंपनी का खर्चा है 2058। सो आप देख सकते हैं 58 ज़्यादा है तो मतलब एक्सपेंसेस ज़्यादा है, तो कंपनी को ये लगभग 27 करोड़ 30 लैक्स का लॉस। सो 27 करोड़ का आप बोल सकते हैं लॉस। लास्ट टाइम क्या था कंपनी के पास, 15 लाख का थोड़ा बहुत तो प्रॉफिट था और उसके पहले भी कंपनी 5 करोड़ के नुकसान में ही थी। तो ओवरऑल क्या है, ओवरऑल नंबर अगर देखा गया तो दोनों बेसिस के ऊपर खराब है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस बात करें तो लास्ट वक्त तो 15 लाख का प्रॉफिट था, इस वक्त तो 27 करोड़ का लॉस है। सो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो खराब ही है। ईयर ऑन ईयर बेसिस बात करें तो लॉस ही था, 5 करोड़ सवा पाँच करोड़ का लॉस था, बट इस वक्त का लॉस तो कुछ मैसिव लॉस ही है, 27 करोड़ का लॉस है। तो ना तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ना तो ईयर ऑन ईयर बेसिस, दोनों बेसिस के ऊपर परफॉर्मेंस खराब ही नजर यहाँ पे आ रहा है। अभी बाजार क्या एक्सपेक्ट कर रहा था वो तो अभी हम लोग को मंडे के दिन ही पता चलेगा। सर इसमें क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, लॉस है तो मतलब खराब ही पकड़ेंगे, ऐसा नहीं। मार्केट को सब कुछ पता होता है कि उनको पता है कि यहाँ पे सिचुएशन कैसी है और ये स्टॉक कैसा है। सो वो अगर एक्सपेक्ट कर रहे थे होंगे कि अगर बहुत ही ज़्यादा लॉस, कि 50 करोड़ का लॉस, और स्टिल ये कंपनी ने कितना लॉस दिखा है, 27 करोड़, तो स्टिल इसको अच्छे नंबर मान के तेज़ी भी आ सकती है। पर ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो यस, ये कोई ग्रेट नंबर है नहीं। हम लोग ग्रेट नंबर किसको बोलते हैं, एटलीस्ट कंपनी ने छोटा सा प्रॉफिट भी दिखा देते, जैसे कि 15 लाख लास्ट टाइम का था, 1 लाख भी दिखा देते तो भी इसको हम लोग अच्छा नंबर मान लेते, क्योंकि कंपनी स्ट्रगलिंग मोड में है। तो आप लोग देख सकते हैं PENNY STOCK यहाँ पे क्यों है, उसके पीछे का पूरा रीज़न देखने को मिल रहा है। एंड अर्निंग पर शेयर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, हम लोगों ने वैसे तो एनपीबीटी देख लिया, बट आगे भी जाके जो फाइनल प्रॉफिट रहेगा उसमें भी कोई ज़्यादा हम लोग को बदलाव देखने को यहाँ पे मिलने वाला नहीं है। सो फाइनल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो ज़्यादा कोई खास यहाँ पे परफॉर्मेंस नहीं है। एंड ईपीएस भी आप देख सकते हो कंपनी का कोई इतना खास यहाँ पे नहीं है, सब कुछ हम लोग को लॉस में ही ये फिगर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस एज एक्सपेक्टेड ही था, मैं कोई ज़्यादा कोई सुपर डुपर एक्सपेक्टेशंस यहाँ पे रखा हुआ नहीं था। एंड एक PENNY STOCK यहाँ पे कंपनी की हालत ऐसी क्यों है, वो शेयर प्राइस ऐसा क्यों है, उससे रिलेटेड ही रिजल्ट हम लोग अंदाज़ा यहाँ पे जताते हैं, तो वैसे ही रिजल्ट देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो दोस्तों यहाँ पे कंक्लूजन क्या निकल कर आता है, कंक्लूजन यही निकल कर आता है जो लोग पूछते हैं सर क्या ALOK INDUSTRY में जाना चाहिए। देखिए अगर आपको इस शेयर में जाना है तो कंपनी के नंबर अच्छे होने चाहिए। नंबर अच्छे मतलब एक बार अच्छे नहीं, कंसिस्टेंसी। अभी लास्ट टाइम तो नंबर अच्छे थे, 15 लाख थोड़ा बहुत तो प्रॉफिट था, इस वक्त तो सीधा लॉस ही देखने को मिल रहा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए। एंड जब कंपनी अच्छा नंबर दिखा दे, कंसिस्टेंसी दिखा दे, राइट, जैसे कि ट्राइडेंट ने दिखाया, ट्राइडेंट भी देखा गया तो शेयर प्राइस में छोटा ही था, वो तो उन्होंने स्प्लिट दिया इसलिए, वरना तो एक वो मिड कैप क्वालिटी की कंपनी थी। बट ट्राइडेंट ने नंबर अच्छे दिखाए, देन कंसिस्टेंसी तो नहीं दिखाई, बट एटलीस्ट कंपनी ने खराब परफॉर्मेंस तो नहीं दिखाया, फ्लैट नंबर्स दिखाए, तो इसीलिए वो हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को मिला। वो भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री से है, ये भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री से है, तो इसीलिए ALOK INDUSTRY अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो यहाँ का ही यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। मैंने वीडियो भी बनाया था ALOK INDUSTRY वर्सेस ट्राइडेंट, आप चाहो तो वो भी देख सकते हो, वो भी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। वहाँ पे भी मैंने आपको बताया था कि ट्राइडेंट में ज़्यादा वेटेज है कि अच्छा खासा वो दिखा सकते हैं, क्योंकि वो अपने दम के ऊपर भागा है। देखिए ALOK INDUSTRY में ना ना तो आपको इंटरेस्ट होता, आपको इंटरेस्ट सिर्फ एक ही चीज़ के वजह से ALOK INDUSTRY में, किसके वजह से, ऑब्वियसली MUKESH AMBANI की वजह से, RELIANCE की वजह से। सो नाम तो बड़ा यहाँ पे जुड़ चुका है। हाँ ये खबर कभी भी आ सकती है कि कोई इनको बड़ा ऑर्डर मिल जाए, कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए, वो तो हमारे हाथ में तो नहीं है। हाँ बट ऐसी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन सकती है। बट उसके क्या होगा कि स्टॉक एक ज़बरदस्त तेज़ी दिखाएगा बट वापस नीचे आएगा। क्यों? क्योंकि इसके फंडामेंटल्स अभी तक उतने स्ट्रांग नहीं है, कंपनी की बैलेंस शीट भी इतनी स्ट्रांग नहीं है। सो ALOK INDUSTRY लर्निंग के लिए स्टॉक ठीक है दोस्तों, राइट। अर्निंग के लिए कंपनी ने खुद को प्रूव करना चाहिए, राइट। आपका पैसा इतना सस्ता है क्या कि आप किसी भी कंपनी में लगा दोगे? वो कंपनी ने प्रूव करना चाहिए कि आपका पैसा कि उस कंपनी में आना चाहिए। तो ये कंपनी अभी तक अगर हम लोग बात करें तो उस तरीके का उसने परफॉर्मेंस बेसिस तो खुद को प्रूव अभी तक तो नहीं किया है। अभी तक जितना भी प्रूव हुआ है हम लोग कह सकते हैं प्रूव हुआ है मतलब सारा न्यूज़ बेस के ऊपर ही चल रहा है। इसके पहले जैसे मैंने कहा कि RELIANCE का नाम जुड़ गया, RELIANCE इसको खरीदने में इंटरेस्टेड था, RELIANCE एंड जेएम फाइनेंशियल्स इन दोनों ने जाके खरीदा, तो इसमें इसीलिए हम लोग को तो वो तेज़ी देखने को मिली। अभी नेक्स्ट तेज़ी की अगर कोई पॉसिबिलिटी बनती है तो कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ आती है तभी वो पॉसिबिलिटी बनती है। न्यूज़ कोई आएगी नहीं आएगी ये तो हम लोग को सपने में तो थोड़ी ना चीज़ें समझेगी। सो हम परफॉर्मेंस को ही ज़्यादा बेस लेकर यहाँ पे चलते हैं एंड परफॉर्मेंस अभी तक तो फिलहाल का कोई भी खास नज़र नहीं आ रहा है। सो एक्सपेक्ट करेंगे कि इस कंपनी के पास सबसे बड़ा हथियार क्या है, एक ही हथियार है कि यहाँ पे RELIANCE के अंडर ये यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है एंड कुछ ना कुछ तो फिर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ये देखिए RELIANCE INDUSTRY इसमें कितना है, फोर्टी परसेंट एंड जैसे मैंने कहा जेएम फाइनेंशियल्स इसमें थर्टी फाइव परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे रख रहा है। तो इसीलिए ये पॉसिबिलिटी है कि कोई ना कोई इनको बड़ा ऑर्डर फ्यूचर में मिल सकता है। सर क्या इस न्यूज़ मतलब इस बेसिस के ऊपर क्या हम लोग बड़ा दाव खेले, बहुत रिस्की है, क्या पता अगर कुछ हुआ ही नहीं तो आपका पैसा वैसे ही पड़ा रहेगा, राइट। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि स्टॉक ऊपर जाने के लिए परफॉर्मेंस चाहिए, वो तो अभी तक तो नज़र नहीं, आप ही के सामने तो रिजल्ट मैंने दिखा दिए, कंपनी लॉस में ही नज़र यहाँ पे आ रही है एंड जितने भी अर्लियर लॉस थे उससे ज़्यादा ही लॉस नज़र यहाँ पे आ रहा है। सो कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए खेलने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए कंपनी अभी भी उतनी तैयार यहाँ पे नहीं है। लर्निंग के लिए यहाँ पे ठीक है, मेरा जो इन्वेस्टमेंट था जैसे मैंने कहा मैंने लर्निंग के लिए यहाँ पे अर्ली स्टेज में एक चार रुपये के आसपास था तभी मैंने इन्वेस्ट किया था एंड तभी का जाके जो पैसा यहाँ पे मेरा बना है उतना ही मैंने वहाँ पे इसमें वो पैसा छोड़ के रखा है कि बन गया तो बन गया, राइट। वो भी मैं पैसा निकाल लेता, जैसे मैंने कहा कि RELIANCE का नाम जुड़ा है इसलिए मैं वहाँ पे हूँ, राइट। सो देख लेते हैं आगे जाके किस तरीके की खबरें यहाँ पे सामने आती है। तो जितनी पॉसिबिलिटी वाली बातें थी वो मैंने आप लोगों के सामने रखी है। सर फिर भी मुझे रिस्क लेना है, रिस्क लेना है तो जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर आपको कोई स्टॉक में इंटरेस्ट है बट अगर आप लोग डरते भी हो कि आपका पैसा डूब सके तो क्या फॉर्मूला है कि इन्वेस्ट मिनिमम अमाउंट, मिनिमम मतलब छोटा मोटा अमाउंट लगा दो, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, राइट। नेक्स्ट अगर आपको इंस्टॉलमेंट लगाना है, कोई तो अच्छी खबर आनी चाहिए कि बस ऐसे ही ब्लाइंडली लगा देंगे, तो वो आप लोग बाद में वैसा कर सकते हो। बट बड़ा इन्वेस्टमेंट करने के लिए बिल्कुल भी नहीं, इससे बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक आप लोगों को बाजार में मिल जाएंगे, अवेलेबल है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है दोस्तों तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की list basic of stock market से रिलेटेड आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आप लोगों ने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो ये वीडियो के जो जितने भी लिस्ट है, 25 वीडियो की लिस्ट है, वो आप लोगों को मैं प्रॉपरली प्रोवाइड कर दूंगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।